माल रोड पे जो धिमाका हुआ था उसकी जांच के लिए आज NSG की एक टीम पहुंची है जिसके अंदर कमांडोज भी है और कुछ फोरेंसिक की टीम भी पहुंची है हिमाचल प्रदेश में शिमला शेहर की जन्ता एक लगातार मांग कर रही है कि जो यह दमाका हुआ था जिसने शिमला शेहर को एक भूकम के जटकों की तरह हिला दिया था उसकी उचित जांद की जाए आज हमें लगता है कि एनेश जी की आने से जो है यह जांच उत्रित रूप से होगी और जन्ता के बीच जो सच है वो तक्थियों के साथ आएगा कुछ दिन पहले डीजीपी संजे कुंडू जी ने और हमारे नेता प्रतिपक्स चैराम ठाकुर्जी ने भी इस थल का दौरा किया था यही Maan करते हैं समाम आगे बढ़ रहे हैं कि जिस प्रकार की घटना हुई है इस प्रकार की घटना ही माच़्र प्रदेश की शिमला शेहन में फिर से ना हूँ ये दिल दरने वाली घटना थी, जांच रिपोर्ट की हमें इंतजार है और किसी भी प्रकार का, अगर ये LPG गैस का कनेक्शन है, या उसके अंदर जिलिटिन बार है, या किसी और अन्य प्रकार का ये विस्पोर्ट है, जनता के सामने सच आना चाहिए कि शिमला की जनता और स जनता करें